Hello friend, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel A to Z medicine में एक और नई video के साथ, जिसमें हम बात करेंगे Combipack of Mifepristone and Misoprostol tablet के बारे में, जिसको हम किट भी बोलते हैं, जो पांच गोली की एक किट आती है। तो इस video में बात करेंगे हम किसको क्यों लेते हैं, कितने टाइम पीरियड में आप इसका रिजल्ट देख सकते हैं और इसमें जो पांच tablet होती है उसको किस तरह खानी चाहिए और इस tablet से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हमको देखने को मिल सकते हैं। तो बने रहे हमारे साथ video के अंत तक ताकि इस tablet की फुल इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके, क्योंकि इस tablet की अधूरी जानकारी आपके लिए बहुत ज़्यादा घातक साबित हो सकती है, इसलिए video को पूरा देखें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। Hello friend, इस tablet का प्रयोग महिलाओं में प्रेगनेंसी से जुड़ी कुछ समस्याओं में किया जाता है, जिसका प्रयोग प्रेगनेंसी कंज्यूम होने के बाद में लिया जाता है। इसको abortion kit भी बोलते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं मार्केट में ये किन पॉपुलर ब्रांड नेम से मिल जाती है। तो मार्केट में इसकी जो पॉपुलर ब्रांड है वो Unwanted kit और Mifegest kit, इन दो पॉपुलर ब्रांड नेम से ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इस किट का प्रयोग abortion के लिए किया जाता है, जो प्रेगनेंसी होती है उसको रिमूव करने के लिए किया जाता है। इसे लेने से प्रेगनेंसी टर्मिनेट हो जाती है। इस tablet का प्रयोग प्रेगनेंसी कंज्यूम होने के उनचास दिन बाद तक किया जाता है। मतलब जब प्रेगनेंसी स्टार्ट हो जाती है तो उसके उनचास दिन तक ही इस tablet का प्रयोग करना चाहिए। इस समय के बाद जब इस tablet का प्रयोग करते हैं तो इसका जो रिजल्ट होता है, जो असर होता है, वो कम हो जाता है, जिस कारण इनकम्प्लीट abortion होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और यदि ऐसा होता है तो प्रेगनेंसी का जो मटेरियल होता है वो यूट्रस के अंदर ही रह जाता है, जिससे हैवी ब्लीडिंग होने का चांसेस होते हैं, जिससे पेशेंट शॉक में जा सकता है, जिस कारण आपको अननेसेसरी सर्जिकल प्रोसीजर से अनकम्प्लीट abortion को कंप्लीट कराना पड़ सकता है। तो ओवरऑल बात करें, यह जो tablet है इस tablet को उनचास दिन के अंदर ही लेना चाहिए। अब बात कर लेते हैं इस tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इस tablet के ज़्यादा यूज़ करने से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। जब इस tablet को बार बार यूज़ करते हैं तो तब इससे साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे ब्लीडिंग शुरू होने के बाद रुकती नहीं है, ज़्यादा ब्लीडिंग होती रहती है, लगातार ब्लीडिंग होती है और साथ ही फ्यूचर में बच्चे ना होने की प्रॉब्लम हो सकती है, बांझपन का सामना करना पड़ सकता है इस tablet को लेने से। तो इसलिए इस tablet को बस ज़्यादा ही ज़रूरत पड़ने पर ही लेना चाहिए। और इस tablet को लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और बार बार इस tablet का प्रयोग ना करें। तो अब बात कर लेते हैं इस tablet को किस तरीके से यूज किया जाता है।
जो ये किट होती है, इस किट में पांच टैबलेट होती है, जिसमें एक टैबलेट बड़ी और चार टैबलेट छोटी होती है। इसमें जो बड़ी टैबलेट होती है वो Mifepristone की होती है और जो चार टैबलेट होती है वो Misoprostol की होती है। जो Mifepristone की एक टैबलेट होती है वो 200 mg की होती है और जो Misoprostol की टैबलेट होती है वो भी 200 mg की चार टैबलेट होती है। तो अब बात करते हैं इसको लेना कैसे होता है। तो जो इसमें बड़ी टैबलेट होती है, सबसे पहले उस टैबलेट को लेते हैं। वो ज़्यादातर सुबह के समय लेनी चाहिए, सुबह के टाइम लेना ज़्यादा अच्छा होता है और इसको ओरली पानी के साथ ले लेना चाहिए। और 48 घंटे के बाद जो छोटी टैबलेट होती है उनमें से दो टैबलेट को एक साथ जीभ के नीचे रखकर लेना चाहिए। इस टैबलेट को पानी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन जीभ के नीचे रखने से इस टैबलेट का ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। इस टैबलेट को जीभ के नीचे तब तक रखते रखें जब तक ये डिजोल्व ना हो जाए। और जो बची हुई दो टैबलेट होती है उसको इन दो टैबलेट के छः घंटे बाद ले लेना चाहिए, वो भी जीभ के नीचे रख के या पानी के साथ ले सकते हैं। और इस टैबलेट को लेने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे जब पीरियड मिस हो जाते हैं तो पहले प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए और यदि आपको प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है तो ही इस टैबलेट को ले, अन्यथा अगर 10 दिन भी पीरियड लेट होते हैं तो भी इस टैबलेट को उपयोग नहीं करना चाहिए तब तक प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव ना आ जाए। तो ये थी फुल इन्फॉर्मेशन इस किट के बारे में। और यदि इससे अलग कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं या हमारे इंस्टा आईडी पे मैसेज करके आप कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो वो पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग।